लेखक और गीतकार Javed Akhtar हमेशा अपने Tweet को लेकर चर्चा में बने रहते हैं। देश से जुड़े मुद्दे पर भी वो चुप नहीं रहते और अपनी राय खुलकर सबके सामने रखते हैं। ऐसे में नागरिकता कानून को लेकर हो रहे हिंसक प्रदर्शन और jamia एवं एएमयू के छात्रों पर पुलिस द्वारा की गई कार्रवाई पर भी उन्होंने अपनी राय रखी, लेकिन हमेशा की तरह वो फिर ट्रोल हो गए हैं। चल रहे प्रदर्शन के वक्त एक टीवी चैनल ने कहा था कि jamia millia islamia के छात्रों ने मीडिया कर्मियों के साथ बदसलूकी की। इसका वीडियो ट्विटर पर शेयर किया गया था, लेकिन एक ट्विटर यूजर ने उस वीडियो में Javed Akhtar समेत अन्य कुछ लोगों को टैग कर लिख दिया, jamia के छात्र मीडिया पर अटैक कर रहे हैं, उस मीडिया पर जो उन्हें उनके द्वारा किए जा रहे शांतिपूर्ण विरोध का आईना दिखा रहे हैं, लेकिन एंटी नेशनल और सेक्युलर लोग इसकी निंदा नहीं करेंगे, शहरी आतंकवादी है। इस Tweet के जवाब में Javed Akhtar ने लिखा कि लॉ ऑफ लैंड के मुताबिक किसी भी परिस्थिति में पुलिस किसी भी यूनिवर्सिटी के कैंपस में यूनिवर्सिटी के अधिकारियों की इजाज़त के बिना नहीं घुस सकती। jamia कैंपस में बिना इजाज़त घुस पुलिस ने एक ऐसी मिसाल कायम की है जो हर यूनिवर्सिटी के लिए खतरा है। Javed Akhtar द्वारा किया गया Tweet सोशल मीडिया पर कई लोगों को पसंद नहीं आया और यूजर्स ने Javed Akhtar को ट्रोल कर दिया। आईपीएस संदीप मित्तल ने भी Javed Akhtar को नहीं छोड़ा और कहा कि प्रिय कानूनी विशेषज्ञ, प्लीज लॉ ऑफ लैंड, अनुभाग संख्या और अधिनियम आदि के नाम को थोड़ा विस्तार से समझाएं ताकि हम भी प्रबुद्ध हो सके। अपने Tweet के जरिए संदीप मित्तल ने Javed Akhtar को कानूनी विशेषज्ञ ठहरा दिया। वहीं एक अन्य यूजर ने लिखा कि सर तो शायर हैं, उन्हें कानून वानून क्या पता होगा, व्हाट्सएप पर आया होगा और कॉपी कर चिपका दिया होगा। वहीं एक अन्य यूजर ने कहा कि जावेद साहब, लॉ की जानकारी बराबर रखना मुंह से थूकने जितना सरल नहीं है। एक यूजर का कहना है कि कानूनी विशेषज्ञ उसे भूमि का सटीक कानून, अनुभाग संख्या और अधिनियम का नाम बताते हैं। मुझे यकीन है कि आपके पास सब कुछ तैयार है, बोलिए ना सर, बोलते क्यों नहीं है। Javed Akhtar के Tweet पर और भी कई लोगों के रिएक्शन आए हैं और उन्हें सोशल मीडिया पर जमकर ट्रोल किया जा रहा है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.